Exercise 5.1 बहुत अच्छी एक्सरसाइज है ये। इसमें ना बस एक तो ये यूज़ होने वाला है और एक ये यूज़ होने वाला है, ठीक है। इन्हीं पे पूरा पूरा एक्सरसाइज बेस है और बस समझना है हमें और कुछ नहीं करना, इसलिए मैं शॉर्टकट नहीं लूँगा कहीं पे भी, प्रॉपर समझेंगे हम, ठीक है। ये दोनों अलग भी नहीं है, ये आपको बाद में पता चल जाएगा कि ये अलग क्यों नहीं है, देखने में अलग लग रहे होंगे लेकिन है एक ही। अभी फ़िलहाल हमें ये करना है इसमें कि हमें प्रूव करना है जो ये फंक्शन है हमारे पास ये कंटिन्यूस है। किस किस पॉइंट पे चेक करना है हमें, ज़ीरो पे चेक करना है, माइनस थ्री पे चेक करना है और फाइव पे चेक करना है। तो अभी फ़िलहाल हमें एक पर्टिकुलर पॉइंट पे चेक करना है, तो अभी हम ये वाले यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। इसको भी हटाते हैं, वो हम बाद में जानेंगे वो कब यूज़ होता है। अभी के लिए देखो आप, हमें प्रूव करना है कंटिन्यूस, फॉर्मूला ये है हमारे पास। हमें क्या करना है, जब हमारे पास गिवन होगा कि कंटिन्यूस चेक करना है at x is equal to, यहाँ पे ए लिखा है, यहाँ पे ए का मतलब क्या है, ए हमारा क्रिटिकल पॉइंट है जिस पॉइंट पे हमें चेक करना होता है। तो अभी हमें चेक करना है x इक्वल टू ज़ीरो पे, ठीक है। हम अभी चेक कर रहे हैं at x is equal to zero पे, तो ए क्या है हमारा इस केस में ज़ीरो, ठीक। तो हमें क्या करना है, हमें एफ ऑफ ए निकालना है और limit x tends to a f of x निकालना है और चेक करना है कि इनकी वैल्यू सेम आती है या नहीं आती। अगर सेम आ रही है तो कंटिन्यूस है और अगर नहीं आ रही तो कंटिन्यूस नहीं है। ओके, तो पहले चेक करते हैं एक्स इक्वल टू ए पे, तो क्या वैल्यू आएगी हमारी एफ ऑफ ए क्या हमारा ज़ीरो, तो एफ ऑफ ज़ीरो क्या आएगा हमारा, हमने यहाँ पे एक्स ये पे ज़ीरो पुट किया है तो यहाँ पे जहाँ पे एक्स हो वहाँ पे ज़ीरो पुट कर दो, तो यहीं पे एक्स है बस, तो फाइव इंटू में ज़ीरो और माइनस थ्री है तो माइनस थ्री, तो क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, फाइव इंटू ज़ीरो ज़ीरो होता है माइनस थ्री, तो हमें माइनस थ्री मिलेगा, है ना। तो हमने एफ ऑफ ज़ीरो की वैल्यू निकाल ली। अब निकालते हैं लिमिट वाला, तो limit x tends to a है तो हमें हमारा ए क्या है, ज़ीरो है, तो x tends to zero, f of x क्या है हमारा ये फाइव एक्स माइनस थ्री। अब देखो जहाँ पे भी एक्स है, एक्स हमारा ज़ीरो की तरफ जा रहा है, तो जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे ज़ीरो पुट कर दो, तो क्या आएगा वैल्यू हमारे पास, फाइव इंटू में एक्स यहाँ पे है इंटू ज़ीरो माइनस थ्री, तो क्या वैल्यू आई हमारे पास, फाइव इंटू ज़ीरो ज़ीरो होता है, माइनस थ्री तो माइनस थ्री। तो क्या ये दोनों इक्वल आ रही है बताओ, बिल्कुल आ रही है, माइनस थ्री इसमें भी मिला हमें, माइनस थ्री इसमें भी मिला। तो this implies f of zero is equal to limit x tends to zero five x minus three. तो हमें क्या मिला, हमें मिला कि एफ ऑफ एक्स जो है at x is equal to zero is continuous. Okay, तो हमने पहला फाइंड कर लिया, अब दूसरा फाइंड करते हैं at x is equal to minus three पे चेक करते हैं। तो अब चेक करते हैं at x is equal to minus three, तो करो फॉर्मूला हमारे पास ये गिवन है, इस पर डायरेक्ट करते हैं। एफ ऑफ ए निकालना है हमें, एफ ऑफ ए क्या है हमारा, ए क्या हमारा इस केस में माइनस थ्री, तो माइनस थ्री निकालना है एफ ऑफ माइनस थ्री, क्या आएगा हमारे पास, जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे माइनस थ्री पुट कर दो, तो फाइव इंटू में माइनस थ्री क्या आएगा हमारे पास, फाइव इंटू माइनस थ्री और माइनस थ्री, तो माइनस थ्री, तो माइनस फिफ्टीन और minus three is equal to minus eighteen. Okay, अब निकालते हैं limit, limit x tends to minus three f of x, और एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है हमारे पास बताओ, limit x tends to minus three f of x हमारा ये रहा फाइव एक्स माइनस थ्री, जहाँ पे भी एक्स वहाँ पे माइनस थ्री पुट कर दो तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस एटीन ही मिलेगा हमें, माइनस एटीन सेम ही मिला है कि नहीं। तो हमारा क्या हो गया, दिस इम्प्लाइज जो हमारा एफ ऑफ एक्स है is continuous at x is equal to minus three. Okay, क्यों, क्योंकि हमारा एफ ऑफ, क्योंकि हमारा f of minus three equal है हमारा limit x tends to minus three f of x के। ओके, तो हमने ज़ीरो पे चेक कर लिया, माइनस थ्री पे चेक कर लिया, प्रोसेस सेम है हमेशा कि हमें क्या करना है, हमें पहले एफ ऑफ ए निकालना है, उसके बाद हमें लिमिट निकालनी है और चेक कर लेना है कि इक्वल आता है कि नहीं। यहाँ पे ए क्या होगा, जिस पॉइंट पे हमें चेक करना होता है। यहाँ पे ज़ीरो था तो ज़ीरो में चेक किया हमने, जहाँ पे पहले हमने एफ ऑफ ए निकाला, ए हमारा ज़ीरो है तो एफ ऑफ ज़ीरो निकाला और हमने जहाँ पे भी एक्स था वहाँ पे ज़ीरो पुट किया और आंसर मिल गया। फिर हमने लिमिट निकाला, limit x tends to a, a क्या है ज़ीरो, इंटू में f of x, f of x ये हमारा ये था, ये लिखा और हमारा आंसर आ गया। ओके, और चेक कर लिया कि दोनों का, अ, दोनों की वैल्यू सेम है कि नहीं है, तो सेम मिली तो कंटिन्यूअस है। ओके, तो हमने दो चेक कर लिया, ये आपके लिए है at x equal to x equal to five पे, ठीक है, हमें मिलेगा कंटिन्यूअस ही, आपको चेक करना है और बताना है कि आपका कंटिन्यूअस आया या नहीं आया। ओके।